नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल learnTech Galaxy पर। दोस्तों, आज हम लोग मैकेनिकल ENGINEERING सेक्शन में पंच के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, पंच एक हाई carbon steel का एक पॉइंटेड टूल है, जैसे कि आप यहाँ पे ड्राइंग में देख पा रहे हैं। ये हमारी पंच की एक ड्राइंग है। इसमें ये नर्ल्ड बॉडी है इसकी, और इसका जो टिप है वो 30 डिग्री पे, 60 डिग्री पे, 90 डिग्री पे बनाया जा सकता है। तो ये हमारा पंच है। इसका इस्तेमाल जब हम लोग कंपोनेंट पे मार्किंग करते हैं तो हम लोग उसके ऊपर मार्किंग मीडिया लगाते हैं और मार्किंग करते हैं। दोस्तों, ये जो मार्किंग है, जब हम लोग मशीन पर लेके जाते हैं मशीनिंग करने के लिए, तो हैंडलिंग में ये मार्क्स जा सकते हैं। तो उन मार्क्स को हम लोग कंफर्म करने के लिए, पक्का करने के लिए पंच का इस्तेमाल करते हैं। जो मार्किंग है उसके ऊपर पंच और हैमर का इस्तेमाल करते हुए हम लोग निशान लगा लेते हैं, ताकि वो निशान जब हम लोग हैंडलिंग करें तो मार्किंग यदि चली भी जाए तो उन निशानों से हम लोग उसका देख सकते हैं। तो दोस्तों, हाई carbon steel का बना हुआ होता है। दोस्तों, जो टिप का जो एंगल है उसके आधार पर ये तीन प्रकार के होते हैं, प्रिक PUNCH, DOT PUNCH और सेंटर पंच। जैसा कि आप यहाँ पे ड्राइंग में देख पा रहे हैं कि पंच का जो टिप दिखाया गया और उसमें एंगल जो है 30 डिग्री का दिखाया गया है। तो जब इसका एंगल 30 डिग्री का होगा तो ये प्रिक पंच कहलाएगा, और इसका इस्तेमाल सॉफ्ट मटेरियल जैसे एल्युमिनियम, कॉपर इत्यादि पे मार्किंग करने के लिए करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर एक दूसरी ड्राइंग दिखाई गई है जिसमें जिसका एंगल 60 डिग्री दिखाया गया है। तो दोस्तों, ये मार्किंग को कंफर्म करने के लिए जो हम मार्किंग करते हैं कंपोनेंट्स के ऊपर, उसकी मार्किंग को कंफर्म करने के लिए हम लोग 60 डिग्री के पंच का इस्तेमाल करते हैं, तो इसको डॉट पंच कहते हैं। दोस्तों, यहाँ पर एक सेंटर पंच की ड्राइंग दिखाई गई है जिसका एंगल 90 डिग्री है। तो इसका इस्तेमाल हम लोग तब करते हैं जब हम किसी पॉइंट पर ड्रिलिंग करनी हो, और तो हम लोग सेंटर पंच का इस्तेमाल करते हुए थोड़ा चौड़ा कर लेते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि जो ड्रिल का जो टिप एंगल है वो 118 डिग्री का होता है। तो वेब जो है उस ड्रिल का जो वेब है उसको आसानी से पकड़ ले, इसलिए हम लोग सेंटर पंच का इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, जो एंगल्स हैं उसको याद रखने के लिए हम लोग ऐसा भी कर सकते हैं, प्रिक डॉट सेंटर 30 60 90, तो 30 डिग्री, 60 डिग्री, 90 degree, prick dot centre, prick punch, dot punch, centre punch, 30 60 90, इसका इस्तेमाल करते हुए हम लोग याद रख सकते हैं। अन्यथा मैंने बहुत बार नोटिस किया है कि बच्चे भूल जाते हैं कौन से पंच का कौन सा एंगल है, तो ये याद करने के लिए एक तरीका है। दोस्तों, यहाँ पर एक ऑटोमेटिक पंच की ड्राइंग दिखाई गई है। दोस्तों, यहाँ पर आप जैसा कि ड्राइंग में देख पा रहे हैं, इसके अंदर एक स्प्रिंग रहता है और जो आगे इसका टिप है वो 30 डिग्री का हो सकता है या 60 डिग्री का हो सकता है, वो हम लोग चेंज कर सकते हैं। दोस्तों, ध्यान रखने वाली बात यह है कि ऑटोमेटिक पंच का जब इस्तेमाल करते हैं तो इसमें हैमर की ज़रूरत नहीं पड़ती हम लोगों को। हम लोग इसकी बॉडी को पकड़कर जिस पॉइंट पर निशान लगाना हो वहाँ पर रख के जब इसको प्रेस करते हैं तो जो स्प्रिंग है वो स्प्रिंग के दबाव के कारण वहाँ पर एक कट की आवाज़ आती है, जिसके कारण वो एक निशान हमारा जॉब के ऊपर छोड़ जाता है। तो इसको हम लोग ऑटोमेटिक पंच कहते हैं। इसके लिए हमें हैमर की ज़रूरत नहीं पड़ती।
दोस्तों, यदि वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो दोस्तों, आज हम लोगों ने पंच के बारे में बात की। पंच में प्रिक PUNCH, DOT पंच और सेंटर पंच और ऑटोमेटिक पंच के बारे में बात की। दोस्तों, इस तरह की वीडियो हम लोग लाते रहते हैं, आगे भी लाते रहेंगे, तो बने रहिए हमारे साथ हमारे चैनल पर। धन्यवाद।